एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे और आपने इसका लास्ट पार्ट देखा होगा जो हमने इसका पार्ट वन बनाया था। So today we are discussing about factors affecting selective attention. In attention के बारे में हमने जाना था कि कैसे पहले अटेंशन होता है तब परसेप्शन होता है। कभी भी परसेप्शन पहले नहीं होता है, पहले अटेंशन हमारा पहले होता है। एक साथ बहुत सारी एक्टिविटी चल रही होती है लेकिन हमारा फोकस किसी एक पर एक टाइम में होता है, राइट? तो उसी में से जब हम किसी एक को सिलेक्ट करते हैं और उस पर हम फोकस करना शुरू करते हैं तो उसको हम बोलते हैं सिलेक्टिव अटेंशन। तो हिंदी मीडियम वाले भी नहीं डरेंगे, पूरा पढ़ेंगे, उसके बाद हिंदी वाली बुक पढ़ेंगे, राइट? चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से फटाफट सब्सक्राइब करो। रीजन ये है कि जब तक ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं आ जाएगा तब तक ये उन ऑडियंस तक नहीं पहुंच पा पहुंचा पाएगा जो जैसे आर्ट्स वाले हैं, साइकोलॉजी वाले हैं। इनका देखो व्यूज क्या है, साइंस के मुकाबले कम रहता है। क्यों कम रहता है? क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते हो। आप लोग सब्सक्राइब करोगे आगे बढ़ेगा, जैसे ही आगे बढ़ेगा तो ज़्यादा पब्लिक तक पहुंच पाएगा, हमें भी अच्छा लगेगा काम करने में। खैर एनीवे, तो यहाँ हम बात करते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग सेलेक्टिव अटेंशन की। तो यहाँ पर हम कुछ चीज़ें देखते हैं, जैसे लिखा है सेवरल फैक्टर, बहुत सारे फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करता है सिलेक्टिव अटेंशन का। दे आर जनरली क्लासिफाइड. एक तो एक्सटर्नल हो गया, बाह्य कारक हो गया, एक इंटरनल हो गया। अब देखते हैं, एक साइकोलॉजी मेरा एक बहुत ही फेवरेट टॉपिक रहा है, जिस वजह से मैं ये सब्जेक्ट पढ़ा पा रहा हूँ, क्योंकि जब मैं इसको पढ़ाता हूँ तो मुझे खुद बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, राइट? और आपका तो ये सब्जेक्ट है। देखिए, एक एक्सटर्नल फैक्टर, आउटर या फिजिकल फैक्टर की बात करते हैं। These factors are determined by the features stimuli, so they are called external factors. Feature, stimuli का फीचर, सामने जो घटनाएं घट रही है उसका क्या फीचर है। Other things held constant, size क्या है, इंटेंसिटी क्या है, मोशन क्या है स्टिमुली का, कैसा अपेयर है, कैसे हम उसको डिटरमिन डिटर्मिनेंट यानी देख पा रहे हैं, क्या सिलेक्शन है हमारा चुनने का, बहुत सारी घटनाओं में से किसी एक का, ठीक है ना। जैसे कि कई बार चीज़ें बड़ी होती है तो हमारा ध्यान चला जाता है, कई बार बहुत चमकीली होती है तो हम उसे देख पाते हैं, कई बार कोई चीज़ें बहुत मूव कर रहा होता है तो हम उसको देख पाते हैं, इजीली कैच कर पाते हैं। तो अटेंशन का मतलब यही है। हुँ? आप देखते हैं कैसे एक बस में या ट्रेन में, जनरली बस में जो है एक कोई भी आदमी चढ़ जाता है और किस तरीके से जो है अपने आप को बोलता है, भाई साहब ध्यान दीजिएगा जी, देखा ना, ये है जालिम मोशन। जालिम मोशन अगर लगाइएगा, दांत खात खुजली जहां भी होगा समस्या ठीक हो जाएगी, ठीक ना हो पैसे वापस हो जाएगा जी, बीस रुपया जी, बीस रुपया, कंपनी का प्रचार है, सौ रुपये का आइटम है, बीस रुपये में दे रहे हैं, तो जिन भाई और बहनों को चाहिए हाथ खड़ा कर देंगे। तो कैसे अटेंशन वो ले लेता है, है ना। <laughs> तो ये जो अटेंशन लेने वाली बात है वो डिपेंड करता है कि हमारे सामने जो घटनाएं घट रही है उसमें कैसे जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना।
तो stimuli which are novel and moderately complex also easily get into our focus. वो नोवेल है या मॉडरेटली कॉम्प्लेक्स है, हमारा फोकस में कैसे आता है? Studies indicate that human photographs are more likely to be attend to than the photographs of, uh, in, क्या लिखा है, इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स। तो ये जो लिखा है कि ह्यूमन फोटोग्राफ जो होते हैं वो सबसे ज़्यादा अटेंड, मतलब जैसे कोई भी फोटो देखिए, फोटो में जानवर भी होगा आदमी भी होंगे, तो एक इंसान ना उसके अंदर के जो इंसान दिखेगा वो सबसे पहले उस पर फोकस जाएगा। इतना छोड़िए, आपकी फैमिली फोटो दस साल पुरानी पाँच साल पुरानी निकालिए, उसमें दस लोग भी होंगे तो आपका फोकस अपने ऊपर जाएगा, मैं कैसा दिख रहा हूँ, मैं कैसा दिख रहा था। <laughs> सिमिलरली रिदम है, rhythmic auditory stimuli are more readily attended to than verbal narrations. ये क्या मतलब है? वर्बल नरेशन मतलब कहीं कोई बोल रहा है उससे ज़्यादा जो चीज़ें हमें दिखती है वो ज़्यादा, आंखों वाला ज़्यादा हम फोकस कर पाते हैं। सडन एंड इंटेंस, अचानक से स्टिमुली है वंडरफुल कैपेसिटी ड्रॉ अटेंशन, अचानक से कोई घटना घट गई, कुछ हो गया तो हमारा फोकस चला जाएगा। जा रहे हैं तुरंत वहां से प्लेन गुजर रहा है, अचानक से गया देखा, जो तुरंत घटनाएं घटेगी, इंटेंस होगा, सडन होगा, उस पर ज़्यादा हमारा टेंशन जाएगा। सो, ये जो फैक्टर्स हमने आपको बताया, ये वो फैक्टर्स हम आपको बता रहे हैं जो इनहेरेंट इन ऑब्जेक्ट, जिसको हम ऑब्जेक्टिव फैक्टर्स कहते हैं, ठीक है ना, जो एक्सटर्नल में भी आता है। अब यहाँ पर कुछ और है, जैसे हम एक एक चर्चा करते हैं मूवमेंट के बारे में, इंटेंसिटी के बारे में, नोवेलिटी के बारे में, इन सब के बारे में देखते हैं। तो मूवमेंट की बात करते हैं। देखिए, a moving object draw our attention more easily. एक रुकी हुई वस्तु के मुकाबले चलती हुई वस्तु बहुत जल्दी हमारा अटेंशन ले लेती है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं flickering lights draw our attention more than non flickering lights. जो बुक भाग बुक भाग लाइट हो रहे होते हैं, है ना, डिम डाम कहीं कम ज़्यादा, तो वो ज़्यादा टेंशन हमारा लेता है। और नॉर्मल लाइट जल रही है जल रही है तो वहाँ टेंशन हमें नहीं लेगा। एम्बुलेंस का दे दीजिए, एम्बुलेंस, पुलिस कार, ये सबसे ज़्यादा टेंशन देगा। फायर ब्रिगेड्स, है ना, फ्लिकरिंग एंड फ्लैशिंग लाइट्स इनके ऊपर होता है, पों पां पों पां करते रहते हैं, वहाँ वहाँ <laughs> कैसे बोलते हैं उसको। <laughs> तो उस पर देखते हैं पुलिस की गाड़ी पर भी लगी होती है, फायर ब्रिगेड्स पे लगे होते हैं। क्यों लगाया गया है? इसलिए लगाया गया ना कि उसको रास्ता दीजिए, वो अटेंशन में आ जाता है। इंटेंसिटी की बात करते हैं, कितना बढ़िया चैप्टर है ये। इंटेंसिटी की बात करते हैं, मोर इंटेंस लाइट, ज़्यादा लाइट इंटेंस में होगा, या साउंड या स्मेल, वो ज़्यादा टेंशन आपको लेगा, है ना। जैसे a neon sign is notice more than a normal intensity light, जो नियॉन का होता है नॉर्मल इंटेंसिटी लाइट से ज़्यादा उसमें होता है, तो ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा वो। शादी ब्याह में इस्तेमाल करते हैं ना, वो बड़ा सा क्या बोलते हैं, बड़ा सा लाइट होता है, जिसको कहीं भी रख दीजिए बहुत दूर तक देता है एकदम से। या एक very loud sound is notice more over a normal sound. कोई धीरे से बोल रहा है आप ध्यान नहीं देंगे, कोई चिल्ला के बोलेगा तो नोटिस आ जाएगा। देखा है बहुत सारे फिल्मों में हीरो चिल्लाते हुए आता है, हैं? और, और तो और पुराने के विलन जो हैं, जब हीरो के पीठ पीछे वार करना होता था, जैसे लगता था विलन मर गया, तो हमेशा वो चिल्ला के जाता था, ये जो पीछे हीरो मुड़ा और मार दिया, तो चिल्लाना जरूरी था क्या? <laughs> उसको अटेंशन दे दिया हीरो को तुमने। <laughs> अच्छा, नोबिलिटी की बात करते हैं। नोबिलिटी क्या होता है यहाँ पे उसको समझते हैं। New kinds of object draw our attention quickly. जो नई चीज़ है मार्केट में, कोई नई चीज़ देखी जल्दी अटेंशन ले लेगा। जैसे एडवर्टाइजिंग एजेंसी क्या अडॉप्ट करता है, नए नए टेक्निक्स करते हैं, है ना, नए नए, जैसे कि एग्जांपल कोई नया लेटेस्ट न्यू फीचर फ़ोन का, फ्रिज का, कूलर का, एयर कंडीशनिंग का, हर बार आपको कुछ नया बताएंगे। मैं दस साल से देख रहा हूँ, जब भी दुकान में जाइए वो ऐसा दिखाएंगे कि जी अब इन, अब तो सबसे बेटर फीचर आ चुका है। उस टाइम भी यही बोलते थे और अभी भी यही बोलते हैं और आगे भी बोलेंगे। तो हमेशा आपको इस तरह की चीज़ें देंगे, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल आपको देते हैं, कल मैं अपने आई चेकअप के लिए गया, तो मैं एक नई दुकान में गया, अपनी सोसाइटी में ही है भाई, <clears throat> तो वहाँ गया, लेडीज़ थी, चेक कर रही थी वो। तो अब देखिए, जैसा पहले मैंने लेंस डिसाइड किया, जो लेंस होता है वो लगभग तैंतीस सौ रुपये का था। फिर बाद में गया हमने तो अब बोले और बढ़िया है, इसे देख लीजिए। फिर वो लगभग छः हज़ार रुपये का लेंस है। तो फ्रेम का रेट ज़्यादा नहीं है, फ्रेम तो नौ सौ रुपये के आसपास का ही है, लेकिन लेंस की कीमत है, वैल्यू है। तो सात हज़ार का मेरा चश्मा बनकर तैयार हुआ है ना। अब वो मुंबई से अभी तीन चार दिन लगेगा, वहाँ से रेडी होकर आएगा। तो कहने का मतलब है कि अटेंशन का मतलब क्या होता है, कोई नई फीचर, नई चीज़ें बताते हैं तो हमारा अटेंशन चला जाता है, ध्यान चला जाता है, ठीक है ना। साइज की बात करते हैं, bigger smaller object draw attention people very easily. या तो बहुत छोटा हो या तो बहुत बड़ा हो, एवरेज वाला पर नहीं आएगा। जैसे कोई बहुत लंबा आदमी है ना, तुरंत दिख जाएगा, अच्छा ये लंबा। बहुत नाटा आदमी देखिए, अच्छा ये तो बौना है, नाटा है, ऐसे करके। तो small advertisement on a full page will draw more attention. Big hoarding या बैनर लगाते हैं बड़े बड़े जगह, देखो बड़ा बड़ा लगाते हैं, ठीक है ना, तो ताकि फोकस अटेंशन जा सके। चेंज की बात करते हैं, any change in our environment draw attention quickly. कोई भी चीज़ जो बदलाव हो रहा होता है वो बहुत आसानी से अटेंशन हमारा, मतलब हमारे, हमारा अटेंशन वहाँ दे देता है। जैसे a regular sound of a moving clock, ठीक है, does not draw our attention, क्योंकि हम सुन रहे हैं टिक टिक चल रहा है। But the moment it stop, जब ये रुक जाएगा तो हमारा अटेंशन जाएगा, अरे ये तो रुक गया, घड़ी बंद हो गई क्या। Our attention draw it. Radio playing song stopping due to electricity failure draw our attention. जैसे रेडियो रुक गया तो अटेंशन चला गया वहाँ पे, पता चला रेडियो अब चला रहे थे पहले, आप तो रेडियो पता नहीं चलाते चलाते, अब तो आरजे, रॉकी, जैकी, पता नहीं कौन कौन लोग हैं जो अलग अलग हैं, अब तो यूट्यूब पर भी आते हैं, पूरा पूरा विविध भारती पहले समय में आते थे और लोग सुनते थे, और उस वजह से चालू किया।
अभी भी शाम के सात बजे हैं और आप आकाशवाणी पे सुन रहे हैं आज की ताज़ा ताज़ा खबरें। फिर स्टार्ट करेगा, आज प्रधानमंत्री विदेश दौरे पे गए, बस इस तरह चलेगा, बस रेडियो ही बंद हो गया। <laughs> कहेगा अरे बंद कैसे हो गया, तो अटेंशन चला गया यहाँ पर। रिपीटिशन, कोई चीज़ बार बार होती है, when a stimulus present repeatedly attention ज़्यादा, जैसे example repeated horn, a fire breath, मान लो रिपीट कर रहा है यहाँ पर, या जिंगल्स एडवर्टीजमेंट में आप देखते हैं तो ये रिपीट करता है, ये देखते हैं बस वाला हॉर्न बजाता है बार बार, ठीक है, कोई भी बताए वो आजकल तो पता नहीं बस का क्या है, बट पुराने टाइम में तो बसों का गाने को बजा टिंग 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 तो किए किए अलग अलग तरीके से मतलब सेट करते थे, वो हॉर्न बजाते थे, तो आपको अटेंशन देने के लिए तो करते ताकि आप साइड हो जाओ। क्लियरिटी, एन ऑब्जेक्ट और sound which can be experience clearly draw our attention more. कोई भी ऑब्जेक्ट या साउंड जिसका एक्सपीरियंस बहुत ही क्लियर है हमारे साथ में, है ना, तो वो ज़्यादा करेगा, और जिसके पास हमारा क्लियर ही नहीं वो अटेंशन ही नहीं ले पाएगा। जैसे कि a shrill sound of a siren on the road, siren की आवाज़ सुनते हैं, ठीक है ना, ऑलवेज हमारा टेंशन ले लेता है। क्लियरिटी है, सायरन जो बजता है, कुछ भी सायरन बज जाए, या घरों में या बिजली या आग लग गई, सायरन बजता, तुरंत टेंशन जाता है, अच्छी है, लगता है खतरे की घंटी है। कलर्स की बात करते हैं, colourful object draw our attention more easily than black और वाइट ऑब्जेक्ट। ब्लैक और वाइट के मुकाबले कलरफुल ज़्यादा हमारा अटेंशन लेते हैं, ठीक है। Advertisers use these continuously by showcasing bright colours, हमेशा ब्राइट कलर्स को सिलेक्ट कर देंगे। कॉन्ट्रास्ट की बात करते हैं, an object that is string, strikingly different from its background draws our attention. जो बैकग्राउंड थोड़ा अलग है, जैसे कि स्टेन्स ऑफ करी या ink on white shirt, white shirt पे इंक ले लीजिए, बिल्कुल वाइट है, उसका कोई मैचिंग नहीं है, ठीक है। करी के ऊपर स्टेन्स जो आ जाते हैं वो हमें दिख जाता है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो कंट्रास्ट होता है, कंट्रास्ट से हम लोग उसको देख पाते हैं यहाँ पे, ठीक है। हम लोग भी जब थंबनेल बनाते हैं तो इस बात का ध्यान रखते हैं कि बैकग्राउंड हमारा कैसा होना चाहिए और उसके ऊपर जो हम टाइपिंग कर रहे हैं, हमारा टेक्स्ट है वो कैसा होना चाहिए। तो कॉन्ट्रास्ट का बहुत ध्यान रखना होता है। अब अगला बात करते हैं इंटरनल फैक्टर्स या साइकोलॉजिकल फैक्टर्स की हम लोग बात करते हैं, राइट। सो नाउ इंटरनल में सबसे पहले लिखा these are factors that lie within the individual, depend करता है उसके अंदर, है ना, साइकोलॉजिकल उसकी सोच क्या है। They are dependent on the need, interest and emotion of the person. जैसे नीड है ना, a need would be related to our biological या साइकोलॉजिकल नीड्स। हमारी जो ज़रूरत है वो हमारे शरीर बायोलॉजिकल या फिर हमारे सोच के हिसाब से हो सकता है। कई बार हम दूसरों को देखकर अपनी चीज़ें डिसाइड करते हैं और कई बार खुद हमें ज़रूरत होती है सच में बायोलॉजिकल, तो भी हम करते हैं। So when we are hungry, जब भूखे होते हैं, वी नोटिस करते हैं even faint smell of food. हमें ज़्यादा कहीं भी खाने पीने की चीज़ें होती है तो उसका स्मेल आने सुगंध आ जाता है। We are hot and thirsty, जब प्यासे होते हैं जब हम लोग, तो हमेशा अटेंशन हमारा किधर होता है, पानी की तरफ होता है, या गर्मी में कोल्ड बिवरेज जहाँ छाँव वगैरह हो उधर होता है।
For example, a student taking an examination is likely to focus on teacher's instruction more than other student. तो क्या करेगा, आप जब एग्जामिनेशन हॉल में होते हैं, जो टीचर गाइड करने वाला होता है उसके इंस्ट्रक्शन पे ज़्यादा फोकस होता है आपका, बाकी विद्यार्थियों पे थोड़ी ना आपका होता है। इंटरेस्ट की बात करते हैं यहाँ पे। सो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट्स और इवेंट्स विच अपेयर इंटरेस्टिंग, कोई भी ऑब्जेक्ट हो गया या इवेंट जो इंटरेस्टिंग लग रहा है, are rapidly attended to by individuals. Depend करता है इंडिविजुअल्स के ऊपर कि कितनी तेज़ी से उसको अटेंड, वो उस पर अटेंशन दे पाता है। जैसे example, while shopping a sport person will be attracted towards display window, है ना, स्पोर्ट्स गुड्स आर प्लेस्ड। अगर आप, अ, अ, बात करते हैं एक शॉपिंग स्पोर्ट पर्सन का, तो वो ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा कब, जब विंडो पे वो स्पोर्ट्स के सामान वगैरह रखेगा। Whereas M S Dhoni fan will immediately pay attention to his match if it is playing on the television. बात समझिए यहाँ पे, है ना। तो अब मान लीजिए एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी कोई जानता है, मैच चल रहा है, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, उसका फैन फॉलोइंग इतना है कि वो अटेंशन चला जाएगा मैच पे। वैसे भले ना कोई देखे पर उसके लिए देखेगा। तो वो इंटरेस्ट के ऊपर भी है कि इसका क्या इंटरेस्ट है। सामान रखा हुआ शीशे में, अब जिसको जो ज़रूरत है उस हिसाब से जाएगा। इमोशनल स्टेट भी है, attention is affected during an emotional state. Example मानते हैं, एक पर्सन है वो हाईली एक्साइटेड है, जिसको हम लोग जुबिलेंट इवेंट कहते हैं, और ही और she is not aware of others in the vicinity, so may not listen understand what others say. कई बार होता है ज़्यादा एक्साइटेड है, इतना है कि अगल बगल कोई बोल रहा सुनाई नहीं रहा, समझ ही नहीं आ रहा, इतना एक्साइटमेंट है उसके अंदर, ठीक है। तो ये होता है इमोशनल स्टेट होता है। सो इंटेक्स्ट क्वेश्चन 6.2 है, इसको आप देखिएगा, यहाँ पे एक्टिविटी दी गई है, उसको देखिएगा। Identify the two setting events in your surrounding which would qualify, uh, sustained और सिलेक्टिव इंटेंशन। इस पर ध्यान दीजिएगा, कौन सा अटेंशन हमारा उसका होता है और कौन सा इसका होता है। सस्टेन्ड है जो लगातार हम देखते हैं, कौन सा हमारा सिलेक्टिव है जो सिलेक्ट करते हैं। आगे हम पढ़ेंगे अगले पार्ट में understanding the role of sensation in perception. जब कोई अटेंशन जाता है तो परसेप्शन होता है, तो उसमें क्या रोल होता है हमारा सेंसेशन का, ठीक है ना, सेंस का वगैरह का क्या चीज़ें जाती है, वो चीज़ें पढ़ेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग है, मुझे बड़ा मज़ा आता है इसको पढ़ाने में, ठीक है। फिर 6.3 भी हो जाएगा, जो भी है जैसे जैसे होगा थोड़ा थोड़ा पार्ट करके हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो उम्मीद करते हैं 6.1, 6.2 यहाँ तक क्लियर होगा। आगे के पार्ट आगे हम बात करेंगे। जब तक अपनी स्टडी कंटिन्यू रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़िए। Thank you so much, wish you all the best.